दोस्तों, इस वीडियो में हम कक्षा 10 के पिछले वर्षों में पूछे गए मैथ्स के क्वेश्चंस का एक और सेट करेंगे। अगर आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं और आप ये क्वेश्चंस नहीं कर रहे हो, ये वीडियोस नहीं देख रहे हो, तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। आप इन वीडियोस को ज़रूर देखें, आपकी एग्ज़ाम की तैयारी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इससे पहले मैं दो सेट ऑलरेडी बना चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे जैसे मैं वीडियो ऐड करूँगा तो प्लेलिस्ट में भी ऐड करते जाऊँगा और उस प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुरू करते हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चंस मैंने लिए हैं ये दो दो मार्क्स से पूछे जाते हैं। टोटल पाँच क्वेश्चंस इस वीडियो में मैंने लिए हैं और ये दो दो मार्क्स के आपके पास पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। ओके, पहला क्वेश्चन है, एक थैले में पाँच लाल गेंदें और कुछ नीली गेंदें हैं। तो एक थैला है, उसमें पाँच तो लाल गेंदें हैं और कुछ नीली गेंदें हैं। नीली गेंदों की हमें संख्या पता नहीं है, ये कुछ हैं। ओके, अब क्या करते हैं, यदि थैले से एक नीली गेंद यादृच्छिक निकालने की प्रायिकता, देखो यादृच्छिक मतलब बिना देखे बस ऐसे ही हमने निकाल दिया, कोई एक गेंद हमने निकाली। नीली गेंद निकालने की जो प्रायिकता है वो लाल गेंद निकालने की प्रायिकता की तीन गुनी है। तो हमें बताना है कि नीली गेंदों की संख्या क्या है। क्वेश्चन समझ गए आप? हमें नीली गेंदों की संख्या ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले तो ये लिखते हैं, माना नीली गेंदों की संख्या x है। अब यहाँ पे आप एक बात बताइए, प्रायिकता कैसे ज्ञात करते हैं? अगर हमें नीली गेंद निकालने की प्रायिकता ज्ञात करनी है तो कैसे करते हैं? तो देखो होता क्या है, मान लो कि एक बॉक्स है और उसमें तीन हैं लाल गेंदें और चार हैं नीली गेंदें, ब्लू। अगर हमें लाल गेंद निकालने की प्रायिकता ज्ञात करनी है तो लाल गेंदों की संख्या ऊपर आएगी और कुल गेंदों की संख्या नीचे आएगी। लेकिन अगर हमें नीली गेंद निकालने की प्रायिकता ज्ञात करनी है तो उसमें नीली गेंदों की संख्या ऊपर आएगी और कुल गेंदों की संख्या नीचे आएगी। ये होता है प्रायिकता ज्ञात करने का तरीका। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, कुल गेंदों की संख्या। तो क्योंकि लाल गेंदें तो हैं पाँच और नीली गेंदें हैं एक्स, तो कुल गेंदों की संख्या कितनी हो गई, फाइव प्लस एक्स। तो हमें कुल गेंदों की संख्या क्यों चाहिए? क्योंकि तभी तो हम प्रायिकता निकालेंगे। अब नीली गेंद निकालने की प्रायिकता, तो हम लिखते हैं नीली गेंद निकालने की प्रायिकता, और इसको हम लिख देते हैं P यानी प्रायिकता प्रोबेबिलिटी, और नीली के लिए B लिख देते हैं ब्लू कलर। तो कैसे ज्ञात करते हैं? तो नीली गेंदों की संख्या ऊपर होनी चाहिए, यानी नीली गेंदों की संख्या ऊपर बटे सभी गेंदों की संख्या, ठीक है। और नीली गेंदों की संख्या क्या है, x है, क्योंकि यह तो हमें ज्ञात करना है, और सभी गेंदों की संख्या फाइव प्लस एक्स। तो ये नीली गेंद निकालने की प्रायिकता है। अब हम लिखेंगे ऐसे ही लाल गेंद निकालने की प्रायिकता।
लाल गेंद निकालने की प्रायिकता के लिए हम लिख देते हैं पी रेड आर. तो कैसे निकालते हैं? अब लाल गेंदों की संख्या ऊपर आएगी और सभी गेंदों की संख्या नीचे आएगी। लाल गेंदों की संख्या कितनी है? ये पाँच है, क्वेश्चन में दिया है, और सभी गेंदों की संख्या तो फाइव प्लस एक्स है। तो ये समझ आ गया। अब क्वेश्चन में क्या कंडीशन दी है? नीली गेंद निकालने की प्रायिकता लाल गेंद निकालने की प्रायिकता की तीन गुनी है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि प्रश्नानुसार, तो प्रश्नानुसार क्या है? नीली गेंद निकालने की प्रायिकता लाल गेंद निकालने की प्रायिकता की तीन गुनी है, है ना। नीली गेंद निकालने की प्रायिकता क्या है? ये यहाँ पर ये है, बराबर तीन गुणा, और लाल गेंद निकालने की प्रायिकता ये है पाँच बटे फाइव प्लस एक्स। तो फाइव प्लस एक्स दोनों से कट चुका है, दोनों के नीचे है, और एक्स क्या आ जाएगा? पाँच दिया पंद्रह, यानी नीली गेंदों की संख्या पंद्रह है। ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो है, दो अलग-अलग पासे एक साथ फेंके जाते हैं, आने वाली संख्याओं का योग पाँच से कम होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। देखो पासे आप जानते हैं, जो पासा है उस पर एक दो तीन चार पाँच छः बने होते हैं, दो पासे फेंके फेंके जाते हैं, तो कुल परिणामों की संख्या क्या होगी? सबसे पहले हम यही लिखेंगे कुल परिणामों की संख्या। कुल परिणामों की संख्या को हम एक्चुअली एन एस से संबोधित करते हैं, N S S sample space. कुल परिणामों की संख्या, तो देखो दो पासे हैं, एक पासे में छः परिणाम होते हैं, दूसरे पासे में भी छः परिणाम होते हैं, तो कुल छत्तीस परिणाम होते हैं। परिणाम का मतलब कि जैसे एक एक आया, यानी पहले में एक दूसरे में एक, पहले में एक दूसरे में दो, पहले में एक तीसरे में तीन, इस तरह से टोटल छत्तीस। अब योग पाँच से कम होना चाहिए, तो पाँच से कम योग, पासों में पाँच से कम योग, इसका क्या मतलब है? पाँच से कम योग का क्या मतलब है कि योग क्या हो सकता है? जो योग है वो दो भी हो सकता है, क्योंकि दो से कम तो योग हो नहीं सकता ना भाई, दोनों में एक एक आएगा, एक से कम तो दोनों में, तो एक अगर इसमें आएगा एक इसमें आएगा तो योग दो होगा, दो से कम योग हो नहीं सकता। इसके अलावा योग कितना हो सकता है? तीन हो सकता है। इसके अलावा योग चार हो सकता है। चार, पाँच से कम पूछा है तो पाँच से कम का मतलब क्या है कि चार तक। अब क्या क्या है इसमें देखो, दो योग कब कब आएगा? जब पहले में भी एक आए और दूसरे में भी एक आए। देखो आपने दो पासे फेंके, पहले में एक आए दूसरे में एक आए, तो दो योग दो हो, हो गया ना। अब योग तीन कब होगा? तीन तभी होगा जब पहले में दो आएगा दूसरे में एक आएगा, या फिर पहले में एक आएगा दूसरे में दो आएगा। अब योग चार कब होगा? पहले में एक दूसरे में तीन, पहले में दो दूसरे में दो, पहले में तीन दूसरे में एक, इसके अलावा कोई केस नहीं है।
तो इनकी संख्या कितनी होगी, इसको मैं ई नाम दे देता हूँ इस घटना को, इवेंट को। तो इनकी जो संख्या है वो एक दो तीन चार पाँच छः छः हो चुकी है, ठीक है। तो इसीलिए जब हम इसकी प्रायिकता ज्ञात करेंगे, प्रायिकता पी या तो इसको ई लिखो और या फिर हम यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं कि पाँच से कम, ठीक है ना, बात एक ही है। एनीवे ई लिख देते हैं। ये होता है जो हमारे पक्ष में है, यानी योग पाँच से कम कितनी बार आ रहा है, छः बार, ये ऊपर लिखेंगे और सभी परिणाम हम नीचे लिखते हैं, सभी परिणाम, ये जो छत्तीस है तो आएगा छः बटे छत्तीस काट के ये आ जाएगा एक बटे छः, ये आंसर है, ठीक है। यहाँ पर हमें इसे सिद्ध करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो क्या करेंगे हम, देखो लेफ्ट हैंड साइड क्या है, बायां पक्ष, one minus sine theta upon one plus sine theta, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे गुणा करेंगे किससे, देखो ये तो हमने जैसे ऊपर है वैसे लिख दिया, ऊपर नीचे गुणा करेंगे इसके विपरीत चिन्ह की, अगर ये प्लस है तो ऊपर नीचे माइनस माइनस की गुणा कर देंगे, यानी one minus sine theta upon one minus sine theta, यानी वन माइनस साइन थीटा का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। इससे क्या होगा, जो ये नीचे डिनोमिनेटर है ये रैशनलाइज टाइप का हो जाएगा। देखो अभी क्या होता है आगे, बट ध्यान रखना जो ये चिन्ह है उसके विपरीत चिन्ह से हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहाँ पर माइनस होता तो फिर हम ऊपर नीचे प्लस से मल्टीप्लाई करते, ठीक है ना। ओके, तो अब अगला स्टेप देखो, one minus sine theta one minus sine theta, तो ये हो जाएगा वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर इस तरह से, क्योंकि ये दो बार है। लेकिन नीचे डिनोमिनेटर में देखो ये ए प्लस बी और ए माइनस बी की फॉर्म है, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी जब आपस में गुणा होते हैं तो क्या होता है, A square minus B square होता है, यानी वन का square one minus sine square theta, है ना। अच्छा, अब ये क्या होगा, तो ये हो जाएगा square root one minus sine theta का whole square upon one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा। ओके, अब यहाँ पे ये भी पूर्ण वर्ग है क्योंकि वन माइनस साइन थीटा का पूरा होल स्क्वायर लगा हुआ है और नीचे भी पूर्ण वर्ग है, तो दोनों से ये स्क्वायर कट जाएगा, ऊपर से कट के ये आ जाएगा और नीचे ये स्क्वायर भी कट जाएगा और ये आ जाएगा क्या, कॉस थीटा। और अब इनको सेपरेट करेंगे हम, one upon cos theta minus sine theta upon cos theta. One upon cos theta क्या होता है, sec theta, and sine theta upon cos theta tan theta, और यही हमें सिद्ध करना था। तो ये आ चुका है बराबर right hand side, hence proved. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर है और हमें यहाँ पर ये सिद्ध करना है। देखो लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं सबसे पहले, tan square theta upon one plus tan square theta plus cot square theta upon one plus cot square theta. अच्छा, अब क्या करें, तो देखो अगर ये एक बात आप ध्यान रखना, वैसे ये बड़ा आसान है, अगर आपको फॉर्मूले पता है तो बहुत ही आसान है, क्योंकि फिर ये क्या हो जाएगा, ये टेन स्क्वायर थीटा अपॉन, अब नीचे one plus tan square theta क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, और यहाँ पर है कॉट स्क्वायर थीटा, और नीचे क्या है one plus cot square theta. One plus cot square theta होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा। अगर आपको ये फॉर्मूले पता है तो बेस्ट है, फिर तो बात ही क्या है। और अगर नहीं पता है तो फिर सबको साइन और कॉस में कन्वर्ट कर देना, यानी आप टेन जानते हैं ना कि टेन थीटा होता है sine theta upon cos theta, और कॉट थीटा होता है cos theta upon sine theta. तो अगर आपको ये फॉर्मूले पता नहीं है कि one plus tan square theta sec square theta होता है ये सब, तो फिर साइन और कॉस में कन्वर्ट कर देना, तो आंसर आ ही जाएगा आपका कभी ना कभी, मतलब सॉल्व करके आंसर आ जाएगा। लेकिन ये बड़ा आसान है ऐसे में। अब हमें क्या करना है, देखो ऊपर है टेन स्क्वायर थीटा, तो हम इसे लिखेंगे sine square theta upon cos square theta upon, और नीचे क्या है सेक स्क्वायर थीटा, तो ये भी आ जाएगा one upon cos square theta. तो I am sure आपको ये बेसिक चीज़ें आती होंगी। प्लस अब ये cot square theta, cot theta होता है कॉस अपॉन साइन, तो ये हो जाएगा cos square theta upon sine square theta बटे, और यहाँ पे cosec square theta one upon sine square theta. ठीक है, समझ आ रहा है। अब ये क्या होगा, देखो ये रेसिप्रोकल होके ऊपर चला जाएगा, यानी ये है sine square theta upon cos square theta, यहाँ पे आप देख रहे हो ये ऊपर चला जाएगा into cos square theta upon one, और ऐसे ही इधर है cos square theta upon sine square theta और ये साइन स्क्वायर थीटा रेसिप्रोकल होके ये ऊपर चला जाएगा इस तरह से, मतलब है ना, ये नीचे जब ऐसा होता है पलट के ऊपर चला जाता है। ये कॉस से कॉस कटा, यहाँ पे साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर कटा, क्या मिला, यहाँ बचा साइन स्क्वायर थीटा और यहाँ बचा कॉस स्क्वायर थीटा, और ये होता है वन, है ना, sine square theta plus cos square theta one होता है, और ये आ चुका है राइट हैंड साइड। तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, यहाँ पर ये वृत्त है और ये सभी जो रेखाएं हैं, यहाँ पर रेखाखंड आप देख सकते हैं, ये इस वृत्त को स्पर्श करते हैं। यहाँ पर तीन लंबाइयाँ यानी ए बी दिया है, बी सी दिया है, सी डी दिया है, हमें ए डी ज्ञात करना है। तो क्वेश्चन आप समझ गए क्या है, ओके। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को करने के एक तो बहुत ही शॉर्टकट तरीका है, लेकिन हम इसको प्रॉपर वे में करेंगे क्योंकि दो नंबर का है तो दो नंबर के हिसाब से करेंगे हम इसको। यहाँ पर इनको हम नाम दे देते हैं P Q R S, P Q R S. अब एक गुण होता है स्पर्श रेखाओं का कि किसी बाहरी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाएं बराबर होती हैं, यानी ये और ये बराबर हैं, ये और ये बराबर हैं, सी बिंदु से ये भी दो स्पर्श रेखाएं हैं तो ये और ये भी बराबर होंगे, और डी बिंदु से ये भी दो स्पर्श रेखाएं हैं तो ये और ये भी आपस में बराबर हैं। ठीक है, बात समझ आ गई। तो जो ये बराबर हैं इनको कुछ नाम दे देते हैं, तो हम लिख देते हैं कि माना ए पी और ए एस, इसको हम नाम दे देते हैं स्मॉल ए, यानी ये ए है और ये भी ए नाम दे दिया हमने। अब ये बी पी और बी क्यू, इन दोनों को हम स्मॉल बी नाम दे देते हैं, तो ये बी है और ये बी है, ठीक है ना। ऐसे ही सी आर और सी क्यू दोनों बराबर हैं और दोनों को हम सी नाम दे देते हैं, तो ये सी हो गया। और डी आर और डी एस, डी आर बराबर डी एस, इनको हम स्मॉल डी नाम दे देते हैं। बात समझ आ गई। तो ये डी और ये डी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ए बी क्या है, ए बी जो है ये ए प्लस बी है, है ना। ए बी आप देखो ए प्लस बी, और क्वेश्चन में लिखा है कि ये सिक्स है। बी सी क्या है, तो बी सी है बी प्लस सी, आप देखो बी प्लस सी, और वैसे बी सी यहाँ पे नाइन सेंटीमीटर दिया है। अब सी डी क्या है, तो सी डी है सी प्लस डी, और ये दिया है आठ सेंटीमीटर।
और हमें ज्ञात करना है ए डी, ए डी है ए प्लस डी, ये हमें ज्ञात करना है। अब आप देखो जो भी निकलेगा इनसे निकलेगा, इन तीनों इक्वेशन से, इन तीनों समीकरणों से। ए प्लस डी कैसे निकले, तो अब अगर आप यहाँ पर देखो कि समीकरण नंबर एक, ये दो है और ये तीन है। अगर हम समीकरण एक और तीन को प्लस करें, जोड़ें और बी को माइनस कर दें तो हमें मिल जाएगा ए प्लस डी। तो यहाँ पर देखो हमने क्या, हम क्या करेंगे कि समीकरण एक प्लस समीकरण तीन और इसमें से माइनस करना है दो। तो देखो ये, ये समीकरण एक से लिया हमने, ये समीकरण तीन से लिया और माइनस क्या किया, ये बीच वाला, तो दोनों माइनस हो जाएंगे। और राइट हैंड साइड में समीकरण एक, समीकरण तीन और ये समीकरण दो। अगर आप यहाँ पे देखें तो बी से बी कट रहा है और सी से सी कट रहा है और हमें यहाँ पर क्या मिला, ए प्लस डी। और यहाँ पर इनको प्लस करें तो आठ से चौदह, चौदह में से पाँच गया नौ गया पाँच, ये पाँच आ चुका है। और ए प्लस डी क्या है, ए डी है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो ए डी है ये पाँच है। ओके ऑलराइट, तो ये पांच क्वेश्चन इस वीडियो में थे और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सभी अच्छे से समझ आए होंगे। I am sure आपके एग्ज़ाम में इनसे डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। आप इस वीडियो को अपने क्लासमेट्स के साथ में ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.